इस वीडियो में हम disc brake के बेसिक कंसेप्ट को समझने के बाद थोड़ा अधिक एक्यूरेट जानकारी की ओर बढ़ेंगे। यह concept two wheeler, four wheeler और हैवी व्हीकल के डिस्क ब्रेकों पर भी लागू होता है। तो यह डिस्क पहिए के साथ मजबूती से जुड़ा हुआ रहता है, इसलिए पहिए के स्पीड के बराबर घूमता रहेगा। पहिए को रोकने के लिए दो पैड की मदद से डिस्क के सतह को दोनों तरफ से दबाया जाता है। ऐसा करने से डिस्क और इस पैड के बीच घर्षण बल के कारण पहिया रुक जाएगा। ब्रेक पैड का यह हिस्सा जो कि घिसने की वजह से लंबे समय में ख़त्म हो जाएगा, इस बैकिंग स्टील प्लेट के साथ मजबूती से चिपका होता है। ब्रेक पैड को डिस्क की ओर ले जाने के लिए एक पिस्टन द्वारा इस पर बल लगाया जाता है, जिससे यह ब्रेक पैड डिस्क पर प्रेशर लगाएगा और व्हील रुक जाएगा। पिस्टन पर लिक्विड द्वारा प्रेशर लगाया जाता है और लिक्विड पर हम अपने हाथों से बल लगाते हैं। आइए इस असेंबली को हम आसान बनाकर समझते हैं। चूँकि ब्रेक पैड को डिस्क पर एक तरफ दबाकर पहिए को रोकना आसान नहीं होगा, इसलिए दोनों तरफ ब्रेक पैड का होना आवश्यक है। तो दोनों तरफ पिस्टन और लिक्विड के द्वारा लगने वाला बल भी अवश्य होना चाहिए। इस पिस्टन और लिक्विड को इस स्थान पर बने रहने के लिए दो खोखला सिलेंडर भी आवश्यक है। यह खोखला सिलेंडर जिस हिस्से में बना होता है उसे कैलिपर कहते हैं। अब इस कैलिपर को भी अपने स्थान पर बिना हिले डोले शांत रहना चाहिए ताकि पिस्टन और लिक्विड अपना काम कर सके। तो कैलिपर को नॉन रोटेटिंग सस्पेंशन सिस्टम अर्थात इस शॉक एब्जॉर्बर के साथ मजबूती से बोल्टेड होना पड़ेगा। ध्यान दीजिए, कैलिपर का आकार यू शेप का है। तो यह एक disc brake का मॉडल तैयार है। यहाँ चूंकि कैलिपर सस्पेंशन के साथ पूरी तरह से फिक्स्ड है और मूव नहीं कर सकता है, तो यह एक fixed caliper type brake system है। यह हमारे बाइक में उपयोग नहीं होता है। यहाँ दोनों तरफ एक एक या दो दो पिस्टन और सिलेंडर हो सकते हैं। रेसिंग करने वाली गाड़ियों में कई सिलेंडर हो सकते हैं। यह हैवी और हाई स्पीड गाड़ियों में उपयोग किया जाता है। आइए दूसरे मॉडल को समझते हैं जिसे हमारे बाइक में उपयोग किया जाता है। इस मॉडल में ब्रेक पैड डिस्क के दोनों ओर से प्रेशर तो लगाएगा, परंतु पिस्टन और सिलेंडर हम एक ही तरफ उपयोग करेंगे। यहाँ सिलेंडर तो कैलिपर में ही बना होगा, साथ ही साथ कैलिपर बॉडी में दो गाइड पिंस बने होंगे। अब एक अलग हिस्सा जिसे ब्रैकेट कहेंगे, इस ब्रैकेट में दो होल होंगे, जिसमें से ये कैलिपर बॉडी अपने दो गाइड पिन की मदद से स्लाइड कर सकता है और यह ब्रैकेट सस्पेंशन अर्थात इस शॉक एब्जॉर्बर या फॉर्क के साथ पूरी तरह से रिजिडली बोल्टेड रहेगा। इसे स्लाइडिंग कैलिपर टाइप ब्रेक कहेंगे। आइए दो सिलेंडर का उपयोग कर लेते हैं, जैसा कि हमारी बाइक में होता है। अब हमारे द्वारा ब्रेक लगाने पर यह पिस्टन डायरेक्टली इस इनर ब्रेक पैड पर बल लगाएगा और इनडायरेक्टली इस आउटर ब्रेक पैड पर भी बराबर का बल लगाएगा। परंतु यह कैसे, आइए समझते हैं। जब हम ब्रेक लगाएंगे तो हाइड्रोलिक प्रेशर इस पिस्टन पर काम करेगा, तो पिस्टन बाहर की ओर निकलकर इस इनर पैड को डिस्क की ओर ले जाएगा। अब चूंकि इस स्थान पर ब्रेक फ्लूइड अपने चारों ओर बराबर बल लगाएगा, तो जितना बल इस पिस्टन पर काम करेगा ठीक उतना ही बल कैलिपर के इस हिस्से पर भी लगेगा। चूँकि दोनों का क्षेत्रफल बराबर है, दोनों हिस्सों पर लगने वाले बल की मात्रा भी समान होगी। तो यह बल इस स्लाइडिंग कैलिपर को इस पिस्टन के ऑपोजिट साइड में स्लाइड करवा देगा, अर्थात कैलिपर तब इस गाइड पिन के कारण स्लाइड कर जाएगा और इस आउटर पैड को डिस्क की ओर खींच लेगा। तब इस प्रकार से दोनों ब्रेक पैड इस डिस्क को दोनों तरफ से बराबर बल से दबा देगा। अभी तक आपने जाना कि कैसे दोनों ब्रेक पैड डिस्क को दोनों ओर से बराबर बल से दबाता है, परंतु दोनों ब्रेक पैड का वापस अपने स्थान पर जाना भी उतना ही आवश्यक है ताकि डिस्क अर्थात पहिया फिर से घूर्णन कर सके। तो इस कार्य को करने के लिए सिलेंडर के इस ग्रुप में उपयोग होने वाले इस आयताकार क्रॉस सेक्शन शेप के रबर सील का उपयोग किया जाता है, परंतु यह कैसे, आइए समझते हैं। यह रबर सील सिलेंडर के अंदर इस खांचे में बैठती है और पिस्टन के चारों ओर एक सील बनाती है। सील का आंतरिक व्यास पिस्टन के व्यास से थोड़ा छोटा होता है ताकि सील में तनाव बना रहे और पिस्टन को पकड़ ले, साथ ही साथ अंदर का फ्लूइड बाहर ना जा सके। जब ब्रेक लगाए जाते हैं तो पिस्टन डिस्क की ओर बढ़ता है और ऐसा करने से सील खींच जाती है और ब्रेक भी लग जाता है। चूँकि सील रबर का है इसलिए इसका इलास्टिक नेचर इसे इसके अपने ओरिजिनल आकार और स्थिति में वापस लाना चाहती है। ब्रेक लीवर के छोड़ते ही फ्लूइड में प्रेशर खत्म हो जाता है, इसलिए रबर सील पिस्टन को अपने पहले की स्थिति और स्थान में वापस ले आता है। अब जब हाइड्रोलिक प्रेशर हटा लिया जाता है तो डिस्क और ब्रेक पैड के मध्य एक क्लियरेंस बन जाता है, जिससे पहिया फिर से घूमने लग जाता है। यह ब्रेक पैड क्लियरेंस
1.15 mm
का होता है। आप यहाँ एक बात और समझिए कि लंबे समय में इस पैड के घिस जाने के बावजूद यह क्लियरेंस
1.15 mm
का ही बना रहेगा।
यह इस प्रकार कि पैड के घिसने के बाद पिस्टन इस सील से स्लाइड होकर डिस्क की तरफ आ जाएगा, परंतु वापस उतना ही जाएगा जितना यह पिस्टन सील लेके जाएगा, अर्थात पहले की भांति। तो इस प्रकार से यह पैड क्लियरेंस एक सा बना रहता है। आप कह सकते हैं कि disc brake एक सेल्फ एडजस्टमेंट ब्रेक है। क्लियरेंस एक सा बना रहने पर बिना वक्त गवाए पिस्टन हमेशा ब्रेक लगाने को तैयार रहता है। लंबे समय के उपयोग के बाद इस रबर सील की इलास्टिक क्षमता कम हो सकती है, जिसके कारण पिस्टन के वापस आने में समस्या होती है, तो ब्रेक लॉक जैसे प्रॉब्लम उत्पन्न हो जाती है। एक अन्य रबर सील का उपयोग किया जाता है जो सामान्यतया पतला होता है। यह बाहरी धूलकणों को सिलेंडर के अंदर जाने से रोकता है। बाहरी धूलकणों के कारण भी पिस्टन की गति में बाधा आती है, तो कुल मिलाकर उचित समय अंतराल पर पिस्टन सील का जांच या बदलाव आवश्यक होता है। साथ ही साथ सिलेंडर में बाहरी धूल के आ जाने पर ब्रेक फ्लूइड को नए ब्रेक फ्लूइड से बदलना आवश्यक हो जाता है। हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम का यह हिस्सा मास्टर सिलेंडर कहलाता है। इसमें दो मुख्य हिस्से होते हैं, एक फ्लूइड रिजर्वायर जिसमें ब्रेक सिस्टम को आपूर्ति करने के लिए लिक्विड होता है और दूसरा कंप्रेशन चैम्बर जिसमें पिस्टन ऑपरेट होता है। रिजर्वायर में दो पोर्ट्स के माध्यम से ब्रेक सिस्टम को फ्लूइड की आपूर्ति करता है। बड़े पोर्ट को फिलर या इनटेक पोर्ट कहा जाता है और यह प्राइमरी और सेकेंडरी पिस्टन सील के मध्य होता है। छोटे पोर्ट को रिलीफ, बाईपास या कंपेंसेटिंग पोर्ट कहा जाता है, जो रिजर्वायर को सीधे सिलेंडर और इन पाइपलाइन से जोड़ता है। पिस्टन के बाहर निकल जाने से रोकने के लिए एक सर्क्लिप, जिसे स्नैप रिंग भी कहते हैं, इस ग्रुप में फिट किया जाता है। जब ब्रेक लीवर दबाया जाता है तो मास्टर सिलेंडर पिस्टन लिक्विड को आगे पाइप में धकेलने के लिए आगे बढ़ता है। ऐसा होते ही रिलीफ पोर्ट सील हो जाता है। अब आगे पूरी तरह लिक्विड रहने पर हमारे द्वारा लगाने वाला बल लिक्विड के अंदर प्रेशर बनाता है और यह प्रेशर बिना समय लिए आगे भी बढ़ जाता है और यह व्हील सिलेंडर पिस्टन को बाहर की ओर धकेलता है और फिर पिस्टन ब्रेक पैड डिस्क को दबाता है। अब ध्यान से समझिए कि क्यों यहाँ दो होल दिए जाते हैं।
जब ब्रेक लीवर को छोड़ा जाता है तो यह रिटर्न स्प्रिंग इस मास्टर सिलेंडर पिस्टन को पिस्टन स्टॉप पॉइंट तक तेज़ी से वापस धकेलता है, क्योंकि इन पाइपलाइन में फ्लूइड धीरे धीरे वापस आता है, इसलिए इस पिस्टन के सामने वैक्यूम बनने लगता है। इस वैक्यूम को भरने के लिए रिजर्वायर और पिस्टन के पीछे का फ्लूइड इस रिलीफ पोर्ट के माध्यम से वैक्यूम को तुरंत भर देता है। जब ब्रेक लीवर ऑफ पोजीशन में रहता है तो रिजर्वायर का फ्लूइड रिलीफ पोर्ट से होते हुए इस मास्टर सिलेंडर सप्लाई लाइन और व्हील सिलेंडर में जाकर फ्लूइड की आपूर्ति कर देता है। साथ ही साथ यदि कोई लीकेज के कारण फ्लूइड घट गया हो तो भी उसकी भरपाई हो जाती है। इस तरह मास्टर सिलेंडर पिस्टन और व्हील सिलेंडर पिस्टन के बीच हमेशा फ्लूइड पदार्थ का एक पूरा लाइन बना रहता है, जिसके कारण हमारे द्वारा ब्रेक लीवर दबाते ही बिना विलंब के प्रेशर बल का प्रवाह ब्रेक पैड तक हो पाता है और समय लिए बिना ब्रेक लग जाता है। अब यदि किसी कारण से इस फ्लूइड लाइन में हवा का प्रवेश हो जाता है तो चूँकि हवा आसानी से कंप्रेस हो जाता है, इसलिए हमारे द्वारा लगाया बल इस हवा की कंप्रेस होने में ही खपत हो जाएगा, अर्थात हमारे द्वारा ब्रेक लीवर दबाने पर भी प्रेशर का प्रवाह पिस्टन तक नहीं हो पाएगा, इसलिए व्हील सिलेंडर के पिस्टन तक कोई भी प्रेशर नहीं पहुंच पाएगा। हवा आने के कारण रिजर्वायर में फ्लूइड के कम हो जाने पर गाड़ी के चलने के दौरान इस रिलीफ पोर्ट के रास्ते हवा अंदर आ सकता है। ब्रेक फ्लूइड अपने में पानी को मिक्स कर लेने की क्षमता रखता है। बरसात के मौसम में या हवा के मॉइस्चर से ब्रेक फ्लूइड में पानी के अंश आ जाने से भी ब्रेक लाइन में पानी वाष्पित होकर कंप्रेसिबल गैस का रूप ले लेता है। यह पानी भाप तब बन जाएगा जब फ्लूइड का तापमान 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएगा। ब्रेकिंग के दौरान ब्रेक पैड में घर्षण के कारण ब्रेक पैड का तापमान 250 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। यह तापमान आसानी से पिस्टन से होते हुए ब्रेक फ्लूइड में पहुंचकर फ्लूइड को गर्म कर देता है। यही कारण है कि brake fluid replacement brake maintenance का एक हिस्सा है। हार्ड ब्रेकिंग और डाउन हिल के दौरान ब्रेक पैड और अधिक प्रेशर से डिस्क को दबाता है तो यह तापमान 700 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। इस स्थिति में ब्रेक फ्लूइड खुद भी वाष्पित होकर गैस बनाने लगता है। यही कारण है कि डाउन हिल के दौरान ब्रेक फेल्योर के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो हमें तुरंत और बार बार ब्रेक लगाने से बचना चाहिए ताकि डिस्क और पैड को ठंडा होने के लिए समय मिल सके।
ब्रेक डिस्क और ब्रेक पैड को ठंडा रखने के लिए हवा का प्रवाह आवश्यक है, इसलिए डिस्क में ऐसे होल्स या वेंस बनाया जाता है। फोर व्हीलर के अधिक भारी होने के कारण डिस्क भी अधिक गर्म हो जाता है, तो हवा के बेहतर प्रवाह के लिए अलग-अलग डिज़ाइन बनाए जाते हैं। तो कुल मिलाकर ब्रेक फ्लूइड को वाष्पित होने से बचाना होता है, इसलिए ब्रेक फ्लूइड का बॉइलिंग पॉइंट अधिक होना चाहिए। यह डॉट थ्री और डॉट फोर ब्रेक फ्लूइड का बॉइलिंग पॉइंट है। ड्राई बॉइलिंग पॉइंट मीन्स जब ब्रेक फ्लूइड में पानी का अंश नहीं है, साथ ही साथ वेट बॉइलिंग पॉइंट मीन्स जब ब्रेक फ्लूइड में पानी का अंश मिल गया हो। एक बार यदि ब्रेक लाइन में हवा आ जाता है तो यह हमारे द्वारा लगाए गए प्रेशर की दिशा में गति करके यह ब्रेक सिलेंडर तक पहुंचकर इस ऊपरी हिस्से में जमा हो जाएगा। तो इसे निकलने के लिए यहाँ एक होल बना दिया जाता है। इस स्क्रू को ब्लेड स्क्रू कहते हैं। इसे खोलकर हवा निकालने की प्रक्रिया को ब्लीडिंग ऑफ हाइड्रोलिक ब्रेक कहते हैं। जब पहली बार रिजर्वायर में फ्लूइड डालकर ब्रेक लीवर दबाया जाएगा तो ब्रेक लाइन में पहले से उपस्थित हवा कंप्रेस होकर ब्रेक सिलेंडर में जमा हो जाएगा। तो इस स्थिति में भी एयर ब्लीडिंग करना आवश्यक होता है। ब्रेक सिलेंडर या ब्रेक लाइंस में हवा के रह जाने पर ब्रेक लीवर दबाने पर स्पॉन्जी जैसा लगेगा, क्योंकि इस दौरान हवा कंप्रेस होता है। ऐसा होने पर ब्रेक लीवर अधिक दूरी तक गति करता है। हवा के हट जाने पर और चूँकि फ्लूइड कंप्रेस नहीं हो पाता तो ब्रेक लीवर कम दूरी ही तय कर पाएगा। यदि अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं तो आप हमें कमेंट कर बताएँ कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है। हमें सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल को ज्वाइन करके किसी भी राशि का मेंबरशिप चुन सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।